Hello viewers, good morning to all of you. This is Himanshu Shekhar और आप देख रहे हैं मेरा YouTube channel physical education and combat sports. तो आज कुछ क्वेश्चंस लेके आया हूँ आपके लिए, तो इस वीडियो को ध्यान से देखिएगा। <clears throat> ये क्वेश्चन जो हैं सभी एनाटॉमी और फिजियोलॉजी के रिलेटेड हैं। तो हमारा फर्स्ट क्वेश्चन है, human kidneys are situated at. तो जो हमारी ह्यूमन किडनीज होती हैं ये कहाँ सिचुएट होती हैं? तो इसका आंसर हमारा रहेगा twelfth thoracic and third lumbar segment. इसमें से ये जो आपका है ये राइट आंसर रहेगा। एंड अब नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलेंगे सीधा। Proximal convoluted tubule PCT or pars is about, ये <clears throat> इसकी जो लेंथ है वो कितनी रहती है पीसीटी की? ये हमारी किडनी के पास ही होता है, जो बोमन कैप्सूल के आसपास। तो इसकी जो <clears throat> इसका जो लेंथ रहती है वो 14 मिलीमीटर होती है। Next question, the chief excretory organ of the human body are. हमारा जो मेन एक्सक्रीटरी ऑर्गन क्या है हमारी बॉडी का, तो वो है हमारी kidneys. Next question, Henle's loop pars recta is, Henle's loop pars recta is, ये किस शेप में होता है? यहाँ पर ऑप्शंस दिए गए हैं, यू शेप्ड, वी शेप्ड या फिर ए शेप्ड या फिर कोई भी नहीं इनमें से। तो ये जो है हेनलेस पास रेक्टा ये यू शेप्ड में होता है, उसका ये आंसर रहेगा। जैसे पहले क्वेश्चन में मैं आपको बताया था पीसीटी प्रॉक्सिमल कॉन्वोल्यूटेड ट्यूबल, उसी से ये रिलेट करता है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलेंगे। The renal blood flow, जो <clears throat> ब्लड फ्लो होता है वो एक्सरसाइज के साथ बढ़ता है या घटता है या फिर थोड़ा इफेक्टेड होता है, यानी कि पार्शली इफेक्टेड। तो इसका <clears throat> जो हमारा इसका आंसर रहेगा वो आएगा इंक्रीजेज ड्यूरिंग एक्सरसाइज। जो ब्लड फ्लो हमारा रहता है वो बढ़ता है ड्यूरिंग the exercise, increase होगा।
व्यूअर्स, अगर आप इस चैनल पे नए हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलिएगा। तो इसी के साथ हमारा जो नेक्स्ट क्वेश्चन है वो देखेंगे। In 22 hours the total volume glomerular filtrate is about, the options are 170 litre, 190 litre, 260 litre या फिर none of these. And the और हमारा इसका जो आंसर रहेगा वो है 170 litres. This is the right answer. Next question है हमारा, the pituitary glands, the pituitary, pituitary gland colour is, जो पिट्यूटरी ग्लैंड हमारा रहता है जिसे कि मास्टर ग्लैंड कहा जाता है, इसका कलर कैसा होता है? तो ऑप्शन दिए गए हैं reddish grey, white grey, blue या फिर इनमें से कोई भी नहीं। तो इसका आंसर आपका रहेगा reddish grey. Reddish grey is the right answer here. अगले क्वेश्चन पे चलेंगे। The pituitary gland is situated at, जो हमारा पिट्यूटरी ग्लैंड रहता है वो कहाँ सिचुएट होता है? तो <clears throat> ये आपका रहेगा पिट्यूटरी ग्लैंड, ग्लैंड जो है अब कहाँ रहेगा? ऑप्शन दिए गए base of brain, neck, heart या नन ऑफ these. Heart में तो सवाल ही नहीं पैदा होता, और <clears throat> जो कहाँ कहाँ सिचुएट करता है, तो इसका आंसर आपका रहेगा base of brain. Base of brain is the right answer. चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। The thyroid gland is situated at, जो थायराइड ग्लैंड है हमारा वो कहाँ सिचुएट होता है, कहाँ पर होता है? तो <coughs> ऑप्शंस दिए गए हैं roof of the throat, heart, base of the brain या फिर नन ऑफ the above. तो ये थ्रोट के रूफ पर होता है और इसका आंसर रहेगा ये roof of, roof of the throat. Roof of the throat इसका आपका आंसर रहेगा। तो बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। The blood flow in the thyroid gland per minute is, थायराइड ग्लैंड में जो हमारा जो ब्लड फ्लो रहता है वो पर मिनट वो कितना होता है, तो यहाँ पर ऑप्शन दिए गए हैं अलग अलग। The first one is three point five to six M millilitre per gram, the second one is four point five to seven millilitre millilitre per gram and two point five to four point five millilitre per gram. तो इसका हमारा आंसर जो रहेगा वो रहेगा three point five to six millilitre per gram, इसका आपका आंसर रहेगा जो ब्लड फ्लो होता है हमारे थायराइड ग्लैंड में। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। The fatigue is the result of accumulation of जो थकान होती है वो आ, वो किसका रिजल्ट होता है, वो वो किस कारण होती है, आ, तो वो ऑप्शंस डिफरेंट डिफरेंट दिए गए हैं, carbonic acid, sulphuric acid, lactic acid, none of the above. ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये। तो जो हमारी फटीग होती है वो किसके किस एसिड की वजह से होती है, तो वो अक्यूमुलेशन ऑफ लैक्टिक एसिड, जब लैक्टिक एसिड इकट्ठा होता है बॉडी में तो तब तब जो कोई भी इंडिविजुअल है वो फटीग फील करेगा। तो ये इसका आपका आंसर रहेगा lactic acid. Lactic acid is the right answer here. अगले क्वेश्चन की तरफ चलेंगे। Humerus bone is situated at, तो <clears throat> ह्यूमरस बोन कहाँ सिचुएट होती है, तो यहाँ पर ऑप्शन दिए गए हैं अपर लिम्ब, लोअर लिम्ब या फिर बैक या फिर नन ऑफ these. <clears throat> देखिए जो हमारी ह्यूमरस बोन रहती है वो <clears throat> जैसे कि जो आर्म्स जो जो होती हैं वो किसी भी इंसान की, तो वो वो आपकी अपर लिम्ब में आएंगी आर्म आर्म्स जो होती हैं, और जो लेग्स होती हैं वो लोअर लिम्ब में आएंगी। तो <clears throat> तो इसलिए जो ह्यूमरस बोन है वो कहाँ कहाँ सिचुएट करेगी, ह्यूमरस बोन जो होती है वो आपके शोल्डर के साथ कनेक्ट रहती है, और <clears throat> ये इसका आंसर हमारा आएगा अपर लिम्ब, यानी कि हमारे अपर जो अपर बॉडी पार्ट है, जो आर्म्स हमारी हो गई वहाँ पर ये सिचुएट होती है ह्यूमरस बोन। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है radius and ulna bone are situated at.
इन्होंने पूछा गया, पूछा गया कि रेडियस और अल्ना बोन है ये कहाँ पर सिचुएट होती हैं। वैसे तो रेडियस एंड अल्ना बोन जो होती हैं वो हमारी जो रिस्ट होती है वो आ, हमारी रिस्ट में ये सिचुएट करती हैं। तो <clears throat> तो ये भी हमारी अपर लिम्ब में ही आता है, तो इसलिए जो आप इसका जो राइट आंसर रहेगा अपर लिम्ब रहेगा। Upper limb is the right answer है। Next question, absence of normal anterior posterior curve is called. <clears throat> तो normal anterior posterior curve is called, अगर इसकी एब्सेंस अगर रहेगी, जैसे कि ये कोई इंडिविजुअल ये है, तो <clears throat> एक मिनट फिर से बनाते हैं इसको एक मिनट। जैसे ये कोई इंडिविजुअल खड़ा है तो यहाँ पर <clears throat> कई कई लोग होते हैं जिनका जिसे कि हंच बैक बोला जाता है, मतलब पीछे से कुबड़ सा कईयों को हो जाता है, तो उनकी <clears throat> मतलब जो अगर हमारी नॉर्मल नॉर्मल की बात की, अगर इसकी एब्सेंस है, अगर नॉर्मल नहीं है तो जो यानी कि हमारी जो एंटीरियर पोस्टीरियर कर्व होती है नॉर्मल नहीं है, तो उसको हम क्या कहेंगे? मतलब कि अगर इस तरह से होगी, अगर पीछे से बैक हमारी हंच बैक की तरह होगी तो उसे हम काइफोसिस कहेंगे। तो यहाँ पर हमारा जो काइफोसिस है वो राइट आंसर रहेगा। बढ़ेंगे अगले सवाल की तरफ। Elementary school children should be given, जो एलिमेंट्री स्कूल चिल्ड्रंस होते हैं उनको किस तरह की एक्सरसाइज करवानी चाहिए? ऑप्शंस दिए गए हैं natural exercise, naturalised exercise, final muscle exercise या बिग मसल एक्सरसाइज। तो <clears throat> जो एलिमेंट्री स्कूल चिल्ड्रन होते हैं उन्हें नेचुरल एक्सरसाइज करवानी चाहिए, ये इसका आंसर सही रहेगा। बढ़ेंगे अगले सवाल की तरफ। The thoracic cage thorax consist of, जो हमारा थोरासिक केज होता है वो वो कितने पेयर ऑफ रिब्स से बना होता है? तो <clears throat> यहाँ पर ऑप्शंस हैं ए जैसे कि fourteen fourteen pair of ribs, B twelve pair of ribs, C ten pair of ribs. तो इसका जो हमारा आंसर रहेगा वो रहेगा twelve pair of ribs. Twelve pair of ribs is the right answer here.
बढ़ेंगे अगले सवाल की तरफ। The lumbar region vertebra consist of, फिर से रिपीट करूंगा इसको, the lumbar region vertebra consist of, जो हमारा, जो, जो वर्टिब्रा रहती है इस तरह, एक मिनट, वर्टिब्रा जो हमारी होती है वो हमारे इस, इस तरह रहती है, हमारे स्पाइनल कॉर्ड को वर्टिब्रा बोल सकते हैं हम, इस तरह रहती हैं। तो इसमें जो लंबर रीजन होता है यहाँ, यानी कि इस एरिया में, तो यहाँ पर कितनी वर्टिब्राज होती हैं? तो <clears throat> lumbar region में हमारी जो वर्टिब्रा हैं वो सेवन वर्टिब्रा रहती हैं, सॉरी सेवन नहीं, फाइव वर्टिब्रा रहेंगी आपके जो लंबर रीजन होगा उसमें। तो जैसे ही लंबर रीजन में हमारी वर्टिब्रा आ गई हमारी फाइव, तो इसको एक बार समझ लेते हैं थोड़ा। जैसे कि एक मिनट व्यूअर्स, जैसे कि हमारी जो, जो सर्विकल जो पोर्शन है, जो सर्विकल वर्टिब्रा है, तो वहाँ पर आपकी कितनी वर्टिब्रा रहेंगी, तो सेवन वर्टिब्रा रहेंगी यहाँ पर। तो उसके बाद हमारा आ गया थोरेसिक वर्टिब्रा, तो इसमें हमारी रहेंगी ट्वेल्व वर्टिब्रा रहेंगी। और उसके बाद <clears throat> lumbar region, lumbar region में हमारी फाइव वर्टिब्रा रहेंगी। और सैक्रम में आपकी रहेंगी, सैक्रम वर्टिब्रा में आपकी फाइव रहेंगी। और को, को, को ऑक्सीजल में रहेंगी आपकी फोर, फोर वर्टिब्रा। तो <clears throat> इस तरह रहेंगी। ये टोटल जो होती हैं ये थर्टी थ्री होती हैं हमारी वर्टिब्रास। तो बढ़ेंगे अगले सवाल की तरफ। जैसे कि लंबर रीजन में फाइव आ गई आपकी, और नेक्स्ट क्वेश्चन इसी, इसी के साथ रिलेट करता है। The cervical region vertebra consist of, जो सर्विकल रीजन है वर्टिब्रा का वो <clears throat> उसमें कितनी वर्टिब्रा होंगी, तो इसका आंसर रहेगा आपका सेवन वर्टिब्रास। जैसे मैं पहले बता चुका हूँ आपको कि जो सर्विकल रीजन है उसमें सेवन वर्टिब्रास होती हैं, थोरेसिक में ट्वेल्व, लंबर रीजन में फाइव और सैक्रम में फाइव और कोऑक्सिगल में फोर। तो इसके, इस क्वेश्चन के अकॉर्डिंग इसका आंसर रहेगा सेवन वर्टिब्रा, यानी कि सर्विकल रीजन में आपकी सेवन वर्टिब्रास होती हैं। आपको क्वेश्चन ऐसा भी आ सकता है कि number of, total number of vertebra, तो आप उसमें आप थर्टी थ्री आप टिक करके आ सकते हैं।
The shoulder blade is known as, shoulder blade को क्या कहा जाता है? तो जो स्टर्नम जो होता है ये तो हमारा चेस्ट के पास होता है, और जो रिब्स होगी ये तो पता ही है सबको। और इस क्वेश्चन का जो आंसर रहेगा the shoulder blade is also known as, तो स्कैपुला उसे कहते हैं, <clears throat> scapula को। B is the right answer here. Next question, the ball and socket joint are, ball and ball and socket joint, shoulder joint, hip joint या फिर बोथ ऑफ these या फिर none of these. Ball ball and socket joint हमारे शोल्डर जॉइंट भी को भी कहा जाता है और हिप जॉइंट को भी कहा जाता है। तो इस क्वेश्चन का जो हमारा आंसर है वो रहेगा बोथ ऑफ these, यानी कि शोल्डर जॉइंट भी और हिप जॉइंट भी। ये लगभग जो ball and ball and socket joint है ये हमारे एवरी एक्सिस में काम कर सकता है। जैसे कि <clears throat> इसमें एबडक्शन, जो एबडक्शन या अडक्शन भी होती है, फ्लेक्शन फ्लेक्शन भी इसमें होती है और फ्लेक्सेशन भी होती है और इसमें सरकम सरकमडक्शन भी आती है। मतलब सभी तरह की जो मूवमेंट है इस जो बॉल एंड सॉकेट जॉइंट में इसमें होती है। बढ़ेंगे अगले प्रश्न की तरफ। Next question, the knee joint is, the knee joint is, हमारा जो नी जॉइंट है वो किसे कहा जाता है, क्या होता है मतलब नी जॉइंट? तो हमारा आंसर आएगा हिंज जॉइंट। नी जॉइंट या फिर एल्बो जॉइंट हो गया आपका, ये हमारे हिंज जॉइंट में आ, आ जाएँगे, क्योंकि इसमें सिर्फ और <clears throat> इसमें जो मूवमेंट होती है वो सिर्फ फ्लेक्शन और एक्सटेंशन रहती है। फ्लेक्शन हिंज जॉइंट इसका आंसर आएगा, और इसमें जो मूवमेंट रहती है फ्लेक्शन और एंड एक्सटेंशन। बढ़ते हैं अगले सवाल की तरफ। जैसे कि बॉल एंड सॉकेट में तो एवरी टाइप ऑफ मूवमेंट उसमें आ जाती है, तो लेकिन जो हिंज जॉइंट है सिर्फ टू एक्सिस में काम हो, इसकी मूवमेंट होती है, फ्लेक्शन और एक्सटेंशन हिंज जॉइंट में, हिंज जॉइंट। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ेंगे। Deltoid muscle is situated at, deltoid muscle <clears throat> हमारा कहाँ सिचुएट होता है? तो ऑप्शंस दिए गए हैं, A biceps, B shoulder, C thigh and D none of the none of these. तो डेल्टॉइड मसल हमारे जो है वो शोल्डर मसल को कहा जाता है। तो तो ये शोल्डर पे ही सिचुएट होता है। कॉमन भाषा में हम इसको कह सकते हैं कि शोल्डर मसल, और ये सिचुएट कहाँ होता है? शोल्डर पे, deltoid muscle. Shoulder is the right answer. अगला प्रश्न, throwers muscle is known as. Throwers muscle किसे, किस मसल को कहा जाता है? तो ऑप्शन दिए गए हैं A deltoid, B pectoral major, C biceps and D none of the none of these. तो इसका हमारा जो आंसर रहेगा वो आ गया पेक्टोरल मेजर, यानी कि हमारा जो चेस्ट मसल है उसे चेस्ट मसल को थ्रोअर्स मसल कहा जाता है। पेक्टोरल मसल को हम चेस्ट मसल भी कहते हैं। The next question is the strongest muscle of the body is. जो स्ट्रॉन्गेस्ट मसल है हमारी बॉडी का वो क्या है? ऑप्शन दिए गए हैं A rectus femoris, B soleus, C sternomastoid या फिर डी बाइसेप्स। तो हमारा जो इसमें आंसर रहेगा व्यूअर्स वो रहेगा आपका रेक्टस फेमोरिस। रेक्टस फेमोरिस जो मसल है वो हमारा स्ट्रॉन्गेस्ट मसल होता है ह्यूमन बॉडी में, और ये कहाँ सिचुएट करता है? ये हमारी थाई में होता है, मतलब जो क्वाड्रिसेप्स होते हैं उसी के आसपास ये सिचुएट करता है। तो वैसे भी इसको पूछ सकते हैं और इस तरह से भी इसको पूछ सकते हैं। बढ़ेंगे अगले क्वेश्चन की तरफ। The muscle used for bending hips is known as. वैसा मसल जो हमारी हिप्स को बेंड करने में यूज़ होता है या बैठने में यूज़ होता है, तो उस मसल को क्या कहेंगे हम? तो सीधी सी बात है, ट्राइसेप्स का और बाइसेप्स का कुछ इससे लेना देना नहीं है जो हिप को बेंड करने से, लेकिन जो जो क्वाड्रिसेप्स जो हमारा है ये हमारी थाई में होता है और ये इससे रिलेट करता है, तो इसका आंसर यही रहेगा क्वाड्रिसेप्स। और पूछा जाए the muscle use for bending hips is known as, and the answer is quadriceps. Next question की ओर बढ़ेंगे। The number of spinal cord is, sorry, the number of vertebra in spinal cord is, जो हमारे uh, ये पहले भी बता चुका हूँ आपको कि हमारे स्पाइनल कॉर्ड में कितने वर्टिब्रा होते हैं, तो इसका आपका जो आंसर है वो रहेगा thirty three vertebras. Thirty three is the right answer. फिर से बता देता हूँ आपको कितने कितने होते हैं। जैसे कि सर्विकल में आपके आगे सेवन वर्टिब्रा और थोरारिक में आपके आगे ट्वेल्व वर्टिब्रा और लंबर रीजन में आपके आगे फाइव वर्टिब्रा, सैक्रम में भी आपके फाइव वर्टिब्रा आएंगे और कोऑक्सिकल जो होगा उसमें फोर वर्टिब्रा, यानी कि टोटल नंबर जो रहेगा थर्टी थ्री रहेगा।
Next question, the muscle situated at back side of humerus is. हमारी ह्यूमरस जो यानी कि जी हमारी ह्यूमरस पहले तो कहाँ सिचुएट करती है, ये हमारी अपर लिम्ब में होती है। तो ये हमारे जो शोल्डर से अटैच होती है। और यहाँ, यहाँ क्वेश्चन पूछा गया है कि the muscle situated at the back side of humerus, मतलब जो ह्यूमरस के बैक साइड का जो मसल है वो कौन सा होगा। तो यहाँ ऑप्शंस दिए गए हैं डिफरेंट डिफरेंट, जैसे कि ये दिया गया बाइसेप्स दिया गया, बाइसेप्स तो सामने का मसल आ गया इसके जो, जो ह्यूमरस का, ह्यूमरस के ऊपर ही बाइसेप्स होता है। और जो डेल्टॉइड है ये तो शोल्डर मसल आ गया, शोल्डर पे सिचुएट करता है। इसका जो राइट आंसर रहेगा आपका वो है ट्राइसेप्स। ट्राइसेप्स इसका सही आंसर रहेगा, क्योंकि जो मसल जो बैक साइड ह्यूमरस की, ह्यूमरस की बैक साइड की तरफ जो मसल होता है उसे हम ट्राइसेप्स कहते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ेंगे। The transfer of oxygen from air to the tissue of the body and transfer of carbon dioxide from tissue to outside air is called. Different different options दिए गए हैं uh, इसके। uh, कहा गया है कि जो ऑक्सीजन की ट्रांसफ़र होती है एयर से टिश्यू, ये बॉडी के टिश्यू में, और, और जो कार्बन डाइऑक्साइड जो टिश्यू की और कार्बन डाइऑक्साइड टिश्यू की जो आउटसाइड एयर उसको क्या कहेंगे हम। तो यहाँ पर ऑप्शन हैं डाइजेशन, रेस्पिरेशन, एब्सॉर्प्शन, और बिल्कुल सही ये इसको हम कहेंगे रेस्पिरेशन। रेस्पिरेशन। इसमें क्वेश्चन ऐसे भी पूछा जा, जा सकता है कि इंटरनल जो इंटरनल जो रेस्पिरेशन है उसको क्या कहेंगे हम, और जो एक्सटर्नल को क्या कहेंगे। एक्सटर्नल जो रेस्पिरेशन होगी वो आपकी सिर्फ एयर और एयर और बॉडी के बीच में बोली जा सकती है, लेकिन जो इंटरनल जो रेस्पिरेशन जो रेस्पिरेशन होगी वो आपकी एयर और, और टिश्यू जो होगा या सेल्स होंगे उनके बीच में जो, जो रेस्पिरेशन होगी उसे कहा जाएगा। तो इसका जो आंसर आपका रहेगा रेस्पिरेशन ट्वेंटी एट्थ का। द नेक्स्ट क्वेश्चन इज, ये सिंपल क्वेश्चन है और पता भी होना चाहिए सबको ये। The normal body temperature is, normal body temperature हमारा क्या रहता है। तो हमारा आंसर रहेगा 98.4 degree, 98.4 degree Fahrenheit. This is the right answer. और जैसे कि अगर 99 डिग्री फ़ारेनहाइट हो गया या फिर 100 डिग्री फ़ारेनहाइट आ गया तो उसे हम फीवर में काउंट करते हैं। जैसे कि किसी को बुखार हो जाता है तो उसका टेम्परेचर इससे, जो ये टेम्परेचर शो करा है 98.4 डिग्री, इससे फ़ारेनहाइट इससे ज़्यादा ही होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन और इस वीडियो का हमारा लास्ट क्वेश्चन है, तो <clears throat> over heating of the body is due to. Over heating हमारी बॉडी की कैसे हो सकती है? तो यहाँ पर डिफरेंट डिफरेंट ऑप्शंस दिए गए हैं। High external temperature, physical activity से, इनएडुकेट स्वेटिंग से, या फिर combination of the of all of the above. तो इसका आंसर रहेगा हमारा D, combination of all of the above. क्योंकि जो अगर जो एक्सटर्नल टेम्परेचर है वो ज़्यादा होगा तो या फिर physical एक्टिविटी हम करेंगे या फिर हमारी जो स्वेटिंग है बॉडी की वो सही नहीं होगी, मतलब ज़्यादा होगी, तो तो उसे हम क्या कह सकते हैं, ये हमारी बॉडी ओवर हीट कर गई है। तो इसका ये आंसर रहेगा combination of the all of the above. Viewers, subscribe कीजिए चैनल को, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए, लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए अगर किसी भी क्वेश्चन में कोई भी प्रॉब्लम आ रही है तो। Thanks for the watching this video. Do like, do share. जय हिंद, जय भारत।